आज सभागुरुहा मदे दिरोधी पक्षाचा वतिन आमी मागणी केली कि स्वताहा मुख्यमंत्री उद्धोजी ठाकरे यान्नी अउकाली पाउज ग्रस्त शेतकर्यान ना 25,000 रुपय हेक्टरी देने आत यतील आशा प्रकारची घोष्णा केली होती त्यांचा घोष्णेची आठवणामी करून दिली करण काल पुरोणी मागणी आल्या त्या पुरोणी मागणीयान मदे शेतकर्यान चा तोंडाला पान पुस्नेचा काम या सरकार्नी केल आणी के आमी आज आक्रमक्तेन ही बाजु माणनून धरली आली सरकारला योड़ा सांगितला कि नुक्तस निवडुन आला हात लगे शेतकर्याचा विश्वास घात करू नका तुमी जे आश्वासन दिलाए ते आश्वासन त्या डिकाणी पुरोण करा खरतर ज्यावई आमचा कालजी वहु सरकार होता त्याच वड़ी आमी कैमिनेट मदे 10,000 कोटी रुपेयाला मान्यता दिली होती त्यानंतर सरकार आमचा नवता तेचा मड़े आमी त्या संद्रबातले जियार काडू शकलो नाई आज सभागुरुआ मदे जैन पाटिल साहब अचा मड़ाले कि आमी 100,000 कोटी रुपेय दिली है खर मन्जे या ठिकाणी त्यानी जी गोटना केली त्या गोटनेचा अजर विचार केला 33,000,000 हेक्टर जमीन मन्जे 23,000 कोटी रुपेय किमान ये त्यानी डैला पाईजे होते साले पास 100,000 कोटी केवल त्या ठिकाणी दिली है त्यामे 55,000 हेक्टरी नी 23,000 कोटी रुपेय कजी देनार यामी त्यानी विचार लाए दूसर या ठिकाणी आता केंद्र सरकार कड़े सग्ल्या गोटी टाकनाचा प्रेत्न अत्यानत केविल वाना प्रेत्न या ठिकाणी सरकार चा वतिना जाला केंद्र सरकार चे नौम्स ठरलेत आमचे पाच वर्षे सरकार होत त्या नौम्स प्रमानेच केंद्र सरकार नी पैशे दिले हे खरा है कि त्या पुर्वीचा अगाणी सरकार पेक्चा जास्त पैशा हा माक्चा पाच वर्षात मोधी सरकार न दिला पंड तेचे नियमाणी निकश ठरलेत माजा सवाल हा मानानी बुख्य मंत्रयानना किमा या ठिकाणी आज जन्नी उत्तर दिला ते जैन पाटलानना है तुम्ही घोश्णा करतानना स्वताचा जिवाओर केली होती कि केंद्र सरकारचा जिवाओर केली होती यचा रेखिल उत्तर तुम्ही दिला पाईजे त्या मले आपल अपयश लपोन्या करता केंद्र सरकारचा नाव घेण हे योग्य नाई है आमी रेखिल जेमाई मदत केली आमी सांगितल केंद्रातली मदत येल तर येल पड़ आमी आमचा भरोशावर मदद करू आणि दर वेस जेवडे वेला अड़त्रनित शेत करी आला त्या शेत करी आला आमी राज्जाचा भरोशावर मदद केली त्या मुले या ठिकाडी आमची मागणी आहे पंचवे सजार उपए हेक्टरी तुमची भुमिका होती तुमी घोश्टना केली होती तुमी 31 ताला तुमी Common Minimum प्रोग्राम त्यार केला उना तुमी त्यादिकाडी Common Minimum प्रोग्राम मुले अवकाली ग्रस्त शेत कर्यानना मदद करू मदँ चांगितलो पड पहिशे दिल आज सभागुरु आमरे दिरोधी पक्षाने आक्रमक्तेन या डिकाणी हामुद्धा लाउन दरला दिवस बरा करता सभागुरु या डिकाणी तवकुप जाला है पड़ यातन और आज विशेषता जैन पठलांच जे उत्तराल त्यातन आता या पुडे पैसा मिर्नार नाही हेस पष्टा जाला है शेथकरैंच उश्वास गाथ जाला है हेस पष्टा जाला है आज सभागुरु हमने मांग की थी कि सनमानिय मुख्यमंत्री अध्धो ठाकरे जी ने ये घोशना की थी कि बेमवसम जो बरसात हुई उसमें जिन किसानों का नुक्सान हुआ उनको 25,000 र जब supplementary demands आई उसमें केवल वहाँ पर 7500 करोड रुपया उन्होंने रखा 25,000 रुपया हेक्टरी अगर देना है 23,000 करोड रुपय देने चाहिए आज उन्होंने एस्पेश्ट कर दिया कि हम 25,000 करोड से ज़्यादा पैसा नहीं देने वाले एक प्रकार से किसानों का विश्व विश्वास घात उन्होंने किया है और ये करते करते अभी केंद्र सरकार से पैसे आएंगे तो देंगे इस प्रकार की जो बात की है ये तो बड़ा विश्वास घात है क्योंकि जब आपने किसानों को अश्वासन दिया था तो केंद्र सरकार के भरोसे नहीं राज्य सरकार के भरो से आश्वासन दिर्या था केंदर सरकार तो जो मदद करने वो करती है पिछले पात सालों में भी उन्होंने की है उनके नियमों के अनुसारों मदद आती है लेकिन पिछले पात सालों में हमने कभी भी केंदर सरकार की मदद का वहाँ पर हमने रहा नहीं देखी राज् प्रके किसानों का विश्वास घात किया है और इसी मुद्दे को हमने हमारे विधान सबा में आज पूरजोर पद्धती से उठाया और विधान सबा आज नहीं चल पाई आज दिन भर के लिए वस्तगित हुई